Hello friends, Competition Community के यूट्यूब प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करते हैं CGPSC प्रीलिम्स ओरिएंटेड केमिस्ट्री के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। ये सभी प्रश्न आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं आपके एग्जाम के लिहाज से काफ़ी उपयोगी साबित होंगे। इसी आशा के साथ स्टार्ट करते हैं आज का सेशन को, जिसमें कि हम केमिस्ट्री के अलग-अलग एरिया से कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे हमने लिए हैं और ये सभी प्रश्न जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट जोन से लिए गए हैं, जहां से आपको पूछे जाने की संभावना, क्वेश्चंस के पूछे जाने की संभावना काफ़ी होती है। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे, मिल्क क्या है, मिल्क क्या है पूछा है। पहला पायस है, निलंबन है, फोम है या जेल है। इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है तो आपको, अ, जो है सॉल्यूशन या विलयन टॉपिक में एक महत्वपूर्ण कंसेप्ट आता है, कोलाइडी विलयन। ठीक है, कोलाइडी विलयन का एक जो है कंसेप्ट आता है। तो देखिए, कोलाइडी विलयन उस विलयन को कहते हैं जिसमें कि जैसे मान लो, मान लो एक माध्यम है, ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं, मीडियम कह देते हैं। हो सकता है ये द्रव है, ठीक है, यहाँ पे द्रव है, इसमें बाहर से कोई चीज़ें मिला रहे हैं, ठीक है, बाहर से मान लो ठोस मिला रहे हैं, सॉलिड मिला रहे हैं, ठीक है, हो सकता है द्रव भी हम यहाँ पे मिला लें, गैस भी हम मिला सकते हैं। तो मान लो ये क्या है, ये माध्यम क्या है, द्रव है, ठीक। तो इस द्रव में या लिक्विड में हम क्या मिला देते हैं, जब मान लो ठोस, द्रव या गैस मिला देते हैं, तो जिसमें मिलाया जाता है इनटू, यानी जिसमें मिलाया जाता है उसे हम क्या कहेंगे, माध्यम कहेंगे, और जिसको मिलाया जाता है उसे हम क्या कहेंगे, परिक्षिप्त या डिस्पर्सन वाला या परिक्षेपण इसे हम कहते हैं। तो इसे क्या कहेंगे, परिक्षिप्त कहेंगे या डिस्पर्स कहेंगे, और जिसमें मिलाया जाता है उसे मीडियम कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस बात को ओवरऑल हम परिक्षेपण माध्यम कह सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, जिसको मिलाया जाता है उसका साइज अगर ten to the power minus five से लेके ten to the power minus seven centimetre तक हो तो उसे हम क्या कहते हैं, नेकेड आई से, नग्न आंखों से नहीं देख सकते। इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहेंगे कोलाइडी विलयन का जो पार्टिकल या कण है या आयंस है, कुछ भी है, तो वो क्या कहेंगे, उसे परिक्षिप्त कहेंगे। इसका साइज क्या होगा, दस का घात माइनस पांच से लेकर दस का घात माइनस सात सेंटीमीटर। और याद रखेंगे जो चीज मिलाया जा रहा है, है ना, यानी ये परिक्षिप्त जो मिलाया जा रहा है इसमें घुलेगा नहीं, इसमें जो है उपस्थित रहेगा, इसमें ये उपस्थित हो सकता है लेकिन कभी भी ये घुलेगा नहीं। घुलेगा तो वो तो विलयन बन गया, वो सॉल्यूशन बन गया, लेकिन यहाँ पे कोलाइडी विलयन के केस में घुलता नहीं है, ठीक है। अभी उसे और आगे समझेंगे। तो ये बातें आपको समझ में आ गई कि ये साइज होना चाहिए और इसमें क्या होना चाहिए, मिक्स्ड हो जाना चाहिए, मिश्रित होना चाहिए, लेकिन घुलना नहीं चाहिए। तो इसे कोलाइडी विलयन कहते हैं। इस कोलाइडी विलयन के अंतर्गत जो होता है इसके डिफरेंट टाइप, अलग-अलग प्रकार हैं। जैसे आपने सॉल, जेल वगैरह पढ़ा होगा, तो जेल एक प्रकार है, यहाँ पे इमल्सन एक प्रकार है, ठीक है, फोम भी उसका एक प्रकार है। लेकिन आप जब निलंबन को देखते हैं, यहाँ पे सस्पेंशन को देखते हैं, तो सस्पेंशन क्या होता है, एक अलग प्रकार की चीज है, ठीक है। सस्पेंशन जो होता है इसमें देख क्या रहे हैं, दस का घात माइनस पाँच है, तो अगर दस का घात माइनस तीन से लेके दस का घात माइनस पाँच सेंटीमीटर तक उसका आकार हो तो उसका आकार थोड़ा सा बड़ा हो गया, बड़ा हो गया कि नहीं, क्योंकि यहाँ पे माइनस में है, तो उसका साइज जो है थोड़ा बड़ा हो जाने के कारण अब ये नग्न आंखों से दिख जाता है। तो इसे हम क्या कह देंगे, इसे हम सस्पेंशन कह देंगे, निलंबन कह देंगे। जैसे कोई भी मटमैला पानी या नदी का पानी, तालाब का पानी, है ना, इवन आप एयर पोल्यूशन को भी देखेंगे, सभी किसका एग्जाम्पल है, आपके निलंबन या सस्पेंशन का उदाहरण है। लेकिन जब हम मिल्क की बात करते हैं तो मिल्क में एक टर्म आता है, उसे हम कहते हैं पायस या इमल्सन। इमल्सन क्या है, देखिए हमने ये तो समझ रखा है कि ये किसका है, कोलाइडी विलयन का एक प्रकार है, कोलाइडी विलयन का एक प्रकार है। तो जब हम इस माध्यम में क्या करते हैं, ये द्रव माध्यम है, ये द्रव माध्यम है, इसमें कोई दूसरा द्रव माध्यम को मिलाते हैं तो इसके जो द्रव के कण जो होंगे, पार्टिकल्स जो होंगे, मॉलिक्यूल्स अणु जो होंगे, आयंस जो होंगे, कुछ भी आप कह लो, ये जब इसमें क्या हो जाएंगे, मिक्स्ड हो जाएंगे, और मिक्स्ड हो जाएंगे, और ये क्या है, इसमें याद रखेंगे, इसमें फिर से वही चीज, इसमें घुलता नहीं है, केवल और केवल मिश्रित होंगे, द्रव में दूसरे द्रव के कण मिश्रित हो जाएंगे, वो घुलेंगे नहीं, और उसमें बहाव का गुण पाया जाएगा, भले वो कम पाया जाए लेकिन बहाव का गुण पाया जाएगा। इससे हम क्या कहेंगे, पायस कहेंगे। लेकिन यहां पे एक और ऑप्शन देखिए, जेल दिया हुआ है। जेल में क्या होता है, द्रव में हम जेल, याद करिए आप हेयर जेल की बात करिए, छोटे बच्चे जो जेली खाते हैं उसे आप इमेजिन करके देखें तो वो बहने का गुण उसमें नहीं होता, और उस द्रव में हम क्या मिला देते हैं, ठोस के कण मिला देते हैं, और जितना द्रव के कण होगा उतना ठोस के कण होगा, माना फिफ्टी फिफ्टी वाला रेशियो हम समझ सकते हैं। ऐसा फिफ्टी फिफ्टी लिखा नहीं होता, लेकिन हम ये समझ सकते हैं कि उसमें समान होगा दोनों माध्यम और जो मिलाए जाने वाले परिक्षेप का जो है रेशियो। तो ये क्या हो जाता है, जेल हो जाता है, इसमें बहाव नहीं पाया जाएगा। ठीक है, तो जेल को ये समझ गए, है ना, आपने पायस को भी समझ लिया, पायस में बहाव थोड़ा मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे इस बात को समझ रहे हैं क्या है कि उसमें जो है चीजें घुलती नहीं है, उसमें जो है कुछ भी चीज घुल नहीं जाती, सॉल्युबल नहीं होती, है ना। और निलंबन तो हमने साइज के आधार पे अलग कर लिया था। अब बचता है फोम। तो फोम क्या है, झाग। आप साबुन या डिटर्जेंट यूज करते हैं तो उसमें होता क्या है, आपका जो है जो लिक्विड में अगर गैस बन गया, भर गया, तो वो झाग बन जाता है। तो इस केस में क्या हो जाएगा, द्रव में क्या हो जाएगा, द्रव में क्या हो जाएगा, गैस हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार यहाँ पे बातें समझ में आ गया। तो अब यहाँ पे दूध किसका एग्जाम्पल है पूछा जाए तो यहाँ पे इमल्सन है, याद रखिएगा इसे, ये कंसेप्ट है, बताना जरूरी था, लेकिन इसका आंसर क्या है, पायस या इमल्सन होगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए दूध जो है क्या है, नेचुरल प्रकार का इमल्सन है। अगर आप पेंट को ले लो, जो, जो है दीवारों में जो पेंट किया जाता है वो भी एक प्रकार का इमल्सन है, उसमें बहुत सारे, वो द्रव में बहुत सारे दूसरे प्रकार के लिक्विड या ठोस के कण जो उसमें मिला दिए जाते हैं, तो उस केस में क्या हो जाएगा, वो भी एक एग्जाम्पल हो जाएगा इमल्सन का, लेकिन वो नेचुरल नहीं होगा, आर्टिफिशियल इमल्सन होगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है। ठीक है, ये बात तो सभी को क्लियर हो गई। अब बहुत ही इंटरेस्टिंग सा एक शब्द आपने सुना होगा, एरोसॉल। एरोसॉल क्या है?
एरोसॉल को अगर यहाँ पे देखें तो आप केयरफुल यहाँ पे समझें कि कई बार आपका पूछा जाता है। यहाँ पे आप गैस ले लीजिए, गैस में दो प्रकार की चीजें मिक्स करते हैं, ठीक है। इस गैस में अगर हम थोड़ा सा क्या है, जल वाष्प आप पढ़ते हैं, है ना, द्रव यहाँ पे मिक्स हो जाए तो उस केस में क्या बन जाता है, कोहरा बन जाता है, ठीक है। और यहाँ पे जब गैस में कुछ छोटे-छोटे पर्टिकुलेट मैटर या छोटे-छोटे इस प्रकार के कण मिल जाते हैं जो ठो, ठोस वाले होंगे, तो ये जब मिल जाता है तो इस प्रकार यहाँ पे क्या बन जाता है, धुआँ बन जाता है, ठीक है, यहाँ पे धुआँ बन जाता है। इस बात को याद रखना, या स्मोक इसे हम कहेंगे, ठीक है, इसे क्या कहेंगे, स्मोक कहेंगे। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ये दोनों ही क्या है, एरोसॉल। एरोसॉल में गैस में द्रव या ठोस को जब मिलाते हैं तो बसता बनता जो है वो क्या है, आपका एरोसॉल है। अगर ये हो डायरेक्ट तो उस केस में कोहरा बनेगा, इस केस में क्या है, धुआँ बनेगा, ठीक है। ये बातें सभी क्लियर हो गई। अब आगे देखिए इसमें दूसरा क्वेश्चन को, दूसरा क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा ईंधन सबसे कम पर्यावरण प्रदूषण करता है, ठीक है, या किससे कम प्रदूषण होता है। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस को भी हमको सॉल्व करने आना चाहिए। तो सबसे पहले देखिए ऑप्शंस क्या है, डीजल, केरोसिन, हाइड्रोजन और कोयला। आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग सा फैक्ट याद रखना चाहिए, हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है, फ्यूचर का फ्यूल कहा जाता है, भविष्य का ईंधन कहा जाता है, ठीक है। और क्यों कहा जाएगा, तो मतलब यहाँ भविष्य हम क्यों देख रहे हैं हाइड्रोजन में, तो आपने नाम पढ़ सुना होगा क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी में भी इसे यूज किया जाता है। दूसरा, भविष्य का हम ईंधन सोच रहे हैं तो हम इस बात को ध्यान दे रहे होंगे ये क्लीन एनर्जी होनी चाहिए, अक्षय ऊर्जा होनी चाहिए, खत्म नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए क्या क्या है ऑप्शंस, देखते क्या है। आ, कम प्रदूषण के हिसाब से हम यहाँ सोचें तो डीजल क्या है, एक कार्बनिक यौगिक है, कार्बनिक पदार्थ है, केरोसिन भी कार्बनिक पदार्थ है, कोयला भी कार्बन का ही कंपाउंड है या यौगिक है, यहाँ पे हम कह सकते हैं, यानी कार्बनिक सभी एलिमेंट हैं, और हाइड्रोजन एकमात्र अलग है दिख रहा है, तो ये इसका आंसर क्या होगा, सी इसका सही आंसर होगा हाइड्रोजन। लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा, आपको मैं चलो बता देता हूँ, आपने नाम सुना होगा प्रभाजी आसवन फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, जिसमें कि जब हम क्रूड ऑयल को, पेट्रोलियम ऑयल को नीचे से जमीन से निकालते हैं, जिसे लाखों करोड़ों वर्ष जिसके बनने में लग जाता है, क्योंकि वो एक जीवाश्म ईंधन होता है, फॉसिल फ्यूल होता है, जो वनस्पतियों जंतुओं के दबे होने के कारण जो है लंबे समय तक, है ना, लाखों करोड़ों साल के बाद जो है वो जीवाश्म में कन्वर्ट हो जाता है। हो सकता है कोयला में कन्वर्ट हो जाए, हो सकता है वो लाइक पेट्रोलियम ऑयल में कन्वर्ट हो गया हो। लेकिन जब इसे अलग कैसे करते हैं तो याद रखिएगा, चलो मैं एक इंटरेस्टिंग सा फैक्ट बता देता हूँ, हो सकता है ये आपके लिए काफी यूजफुल हो, क्योंकि यहाँ पे इस प्रकार एक फैक्ट जानना जरूरी है। तो देखिए फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में क्या होता है कि अलग-अलग टेम्परेचर हम देखिए उसे क्या गर्म करते हैं, किसे, जमीन से निकाला हुआ क्रूड ऑयल को, ठीक है, जिसे हम पेट्रोलियम ऑयल कह रहे हैं, ठीक है, इसे ब्लैक गोल्ड भी कहा जाता है, काला सोना भी कहा जाता है, आपको पता होगा। तो इसे क्या है, जब जमीन से निकाला जाता है तो बहुत ही मटमैला, भूरा या काला कलर का होता है। तो जब अलग-अलग टेम्परेचर में हम इसे क्या करते हैं, देते हैं तो अलग अलग टेम्परेचर भी ये पृथक होना चालू होता है। तो सबसे पहले क्या हो जाता है, प्राकृतिक गैस। सबसे पहले क्या हो जाता है, प्राकृतिक गैस क्या हो जाता है, पृथक हो जाता है सबसे पहले, क्योंकि गैस है तो गर्म किए थोड़ा सा 30 डिग्री आसपास दिए भी वो निकल जाएगा, ठीक है। इसके बाद निकलता है दूसरा में पेट्रोल निकलता है, दूसरा में पेट्रोल निकल जाएगा। तीसरा में आप क्या देखते हैं, यहाँ पे आपने नाम सुना होगा नेप्था, ठीक है, जो आर्टिफिशियल रबड़ बनाने में प्रयोग किया जाता है, आर्टिफिशियल रेसा, not rubber, artificial रेसा या फाइबर बनाने में यूज किया जाता है, तो ये निकल जाता है। उसके बाद क्या देखते हैं, यहाँ पे हमारा निकलता है केरोसिन, केरोसिन निकलता है। उसके बाद निकलता है डीजल निकलता है, ठीक है। तो इस प्रकार देखिए अलग अलग टेम्परेचर, इधर टेम्परेचर नीचे नीचे जैसे जा रहे हैं ना, ये बढ़ता हुआ, ये बढ़ता हुआ टेम्परेचर है, इंक्रीजिंग टेम्परेचर है ना, तो यहाँ पे याद रख लेना। तो 30 डिग्री पे दिए गैस हो गया, थोड़ा और डिग्री है ना, करीब 100 डिग्री आसपास की पेट्रोल निकल गया, फिर नेप्था निकल गया, केरोसिन या मिट्टी का तेल निकल गया, फिर डीजल निकल गया। देन आफ्टर क्या देखते हैं, यहाँ पे कुछ और नाम जानते होंगे, जैसे कि आपने नाम सुना होगा पेट्रोलियम जेली। पेट्रोलियम जेली जो है वो निकलता है, है ना, जो ठंड के दिनों में प्रयोग किया जाता है, हम त्वचा को फटने से बचाने के लिए यूज करते हैं। उसके बाद देखते हैं पैराफिन मोम, पैराफिन, पैराफिन जो होता है मोम निकलता है। मोम कैसे जलता है, मोमबत्ती क्या ऐसे ही जलेगा क्या कुछ भी, वो वो क्या है, फॉसिल फ्यूल का ही पार्ट है, ठीक है। व्हाइट कलर का जो होता है वो पैराफिन मोम, वो इसका पार्ट होता है। देन आफ्टर क्या देखते हैं, देन आफ्टर जो निकलता है अगला लास्ट जो बच जाता है, इसे हम कहते हैं कोलतार, ठीक है, कोलतार कहते हैं। जो डामर जो है सड़कें बनाई जाती है, पक्की सड़कें जो होती है, ये इसी कोलतार से ही बनाई जाती हैं, ठीक है। तो ये अलग अलग प्रकार के यहाँ पे पर्यावरण प्रदूषण के लिए क्या होते हैं, लाइक ये जो गिवन ऑप्शंस हैं इसमें सभी सबसे कम प्रदूषण जो फैलाता है अगर पूछा जाए तो हाइड्रोजन है, और बाकी सब जी है कुछ ना कुछ मात्रा में तो पेट्रोल जो है प्रदूषण फैलाएंगे ही, क्योंकि कार्बन है, कार्बन होगा मतलब वहां पे प्रदूषण होगा ही होगा, ठीक है, भले कम हो ज्यादा हो अलग मैटर है। ये बात है सभी को क्लियर हुई, तो ये लिस्ट आप याद रखिएगा। आगे देखते हैं कि कुछ और क्वेश्चंस को, तो यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री में देखते हैं क्या क्या है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री है रेडियो धर्मिता का यूनिट क्या है, what is the unit of radioactivity, who discover radioactivity. आपको पता होना चाहिए हेनरी बेकरल, हेनरी बेकरल साहब ने क्या है रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी, और जो उन्होंने देखा कि एक एलिमेंट पड़ा हुआ है, इसमें अलग अलग प्रकार की क्या है किरणों का उत्सर्जन हो रहा है, ये किरण को उन्होंने गामा रेस कह दिया, ठीक है, याद रखेंगे इसे। तो ये क्या है, किरणों को जो है गामा रेस कह दिया, तो ये क्या निकल रहा है, इसे उन्होंने बैकरल किरण कहा था, इन्होंने बैकरल किरण कहा था। बाद में जो है मैडम क्यूरी ने क्या है, रेडियम को जब आविष्कार किया था, रेडियम की या सॉरी खोज की थी, तो रेडियम की खोज के समय उन्होंने देखा कि इसी प्रकार का एमिशन निकल रहा है, इसे उन्होंने गामा रेस कह दिया था। और ये रेडियो एक्टिविटी की स्थायित्व को प्राप्त करता है, अनस्टेबिलिटी टू स्टेबिलिटी, जितना ज़्यादा एमिशन निकालेगा उतना ज़्यादा वो स्थायित्व की ओर आगे बढ़ेगा। तो इन्होंने डिस्कवर किया था, तो उन्होंने रेडियो धर्मिता का यूनिट यहाँ पे डिसाइड किया था क्यूरी, मैडम क्यूरी के नाम से इसे दिया जाता है। इसका आंसर क्या है, डी होगा। एंगस्ट्रॉन किसके लिए यूज किया जाता है आपको बताइए, आपने नाम सुना होगा वेवलेंथ, ठीक है, तरंग दैर्ध्य के लिए क्या यूज किया जाता है आपका, तरंग दैर्ध्य के लिए यूज किया जाता है एंगस्ट्रॉन्ग। कैंडेला प्रकाश तीव्रता है ना, ज्योति तीव्रता के लिए यूज किया जाता है, लुमिनस इंटेंसिटी। फर्मी, फर्मी किसके लिए यूज किया जाता है, जैसे परमाणु, परमाणु का आकार बहुत छोटा होता है, एटम्स का साइज, तो उसके अंदर जो है चीजों को मेजर करने के लिए इसी लाइक फर्मी का यूज किया जाता है, ठीक है, एटॉमिक स्ट्रक्चर में। ये बात सभी क्लियर हो गई। आगे बढ़े तो आगे बढ़ते हैं कुछ और क्वेश्चंस की ओर, जिसमें कि हम देखते हैं सूची वन को सूची टू से सुमेलित करिए। थोड़ा सा डिफिकल्ट टाइप का क्वेश्चन दिख रहा है, लेकिन हमने जानबूझ के इसे लिया हुआ है क्योंकि डिफरेंट अलग एग्जाम में यहाँ पे पूछा गया है इसे। तो देखिए यहाँ पे अगर चीज़ें विजिबल नहीं है, थोड़ा ऊपर कर देता हूँ, एक को दूसरे के साथ यहाँ पे मैच करना है। देखिए C N G, C N G यहाँ पे देखिए सी एन जी, उसके बाद दूसरा एल पी जी, फिर उसके बाद कोल गैस, उसके बाद जल गैस, ठीक है। तो आपको पहले सबसे पहले घरों में जो प्रयुक्त होता है एलपीजी, एलपीजी में क्या होता है, ब्यूटेन प्लस प्रोपेन होता है, याद रखेंगे ये बिल्कुल सही मैच्ड है। तो बी का टू देखिए यहाँ पे कहीं पे है क्या, बी का टू यहाँ पे देखते हैं, तो गिवन ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, तो यहाँ पे दिया हुआ है बी का टू, तो यहाँ पे दो है सी और डी, तो ए और बी तो अलग गलत ही हो गया, बचा हुआ सी एंड डी है। तो सी एंड डी में यहाँ पे देखते क्या है, इन दोनों में हमको पहचानना है। तो अब देखते क्या है, पहला मैच क्लियर हो गया। अब कंप्रेस नेचुरल गैस जो होता है, इसमें याद रखेंगे कंप्रेस नेचुरल गैस में सबसे ज्यादा जो पाया जाता है वो मीथेन पाया जाता है। तो ये मीथेन जो है इसमें पाया जाएगा किसमें, किसमें पाया जाता है, कंप्रेस नेचुरल गैस में, और कुछ मात्रा में ईथेन पाया जाता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। उसके बाद क्या अगला ऑप्शन क्या है, कोल गैस, कोल गैस के बारे में और फिर जल गैस, वाटर गैस के बारे में। तो यहाँ पे देखिए डी का जो है हमारे पास, डी का जो है यहाँ पे CO plus S two लिखा जाता है, CO plus S two लिखा जाता है किसे, दैट is जल गैस को, वाटर गैस को कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड, यस, ये है आपका फर्स्ट नंबर का ऑप्शन। फर्स्ट नंबर का ऑप्शन क्या है, कार्बन मोनोऑक्साइड। तो यहाँ पे गिवन ऑप्शन देखिए, डी का जो है वन दिया हुआ है, यस, सी इसका राइट आंसर है। अब बच गया कौन सा, अब हमारे पास बच गया सी का फोर होना चाहिए। तो कोल गैस, कोल गैस जो है इसका जो है हाइड्रोजन, मीथेन और कार्बन मोनोऑक्साइड का जो है कॉम्बिनेशन होता है। याद रखेंगे ये क्वेश्चन पूछा गया था, डिफिकल्ट, आजकल ऐसे ही टाइप की पीएससी में बार बार क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं क्योंकि थोड़ा लेवल ऑफ क्वेश्चन जो है थोड़ा सा अपग्रेड हो गया, डिफिकल्ट होने लगा है। तो इस प्रकार यहाँ पे इसे याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो सीधा सीधा हमको उन प्रश्नों को समझते हुए भी चलना है ताकि आप उससे आपस में रिलेट कर सकें, ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकें। तो देखिए देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नेक्स्ट नंबर जो फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, तो यहाँ पे देखिए क्या है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एक baking soda. Baking soda generally खाने में यूज किया जाता है, तो याद रखिएगा सोडियम बाइकार्बोनेट और सोडियम कार्बोनेट। तो यहाँ दो चीजें याद रखेंगे, सोडियम बाइकार्बोनेट का क्या है, NaHCO3 होता है, ठीक है, और यहाँ पे क्या है, Na2CO3 होता है, <coughs> सॉरी, कौन सा, सोडियम कार्बोनेट का। तो यहाँ पे ऑप्शंस देखिए कौन सा बेकिंग सोडा है, sodium bicarbonate, sodium carbonate, sodium bicarb, potassium bicarbonate, potassium carbonate. तो पोटेशियम तो है नहीं, तो सी और डी ऐसे ही गलत हो गया। अब अक्सर ये देखो ये पीएससी का प्रीवियस ईयर्स का क्वेश्चन है कि इनमें से खाने का सोडा कौन सा है, धोने का सोडा कौन सा है। तो हम इसे इस प्रकार याद रखे थे कि जनरली हम जब बैचलर्स रहे थे या फिर जब हम कॉलेज में रहे थे तो एग्ज़ाम का प्रिपरेशन करते थे या कॉलेज जाते थे, हमको खाना बनाने नहीं आता तो हम बाई रखते थे। तो हम इस प्रकार वो खाना बनाने में हमकी हेल्प करती थी। तो इस प्रकार क्या रखेंगे, खाने का सोडा, खाना बनाने के लिए हमने बाई यूज़ किया, एक जो है मेड हमने क्या हायर किया जो क्या करी खाना बनाती थी। तो इस प्रकार हम यहाँ पे रिलेट करेंगे सोडियम बाइकार्बोनेट से, ठीक है। और सोडियम कार्बोनेट जो होता है धोने का है, है ना, कपड़ा धोवन सोडा जिसे हम कहते हैं, तो वो ये है, ठीक है, धोवन सोडा। तो ये याद रखेंगे आप यहाँ से क्या है, सोडियम कार्बोनेट मतलब धोने का सोडा, सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि खाने का सोडा या बेकिंग सोडा हम इसे कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोटोग्राफी में प्रयोग किए जाने वाले हाइपो का रासायनिक नाम क्या है। तो यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन को, तो ऑप्शंस क्या क्या हैं, sodium thiosulphate, sodium silver iodide, sodium nitrate और सिल्वर नाइट्रेट। फ्रेंड्स यहाँ पे इसे थोड़ा सा लर्न कर लीजिए, ये जो है एक अपडेट या फैक्ट के तौर पे इसे लीजिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चंस ये ऑलरेडी पूछा गया था। ये थायो वर्ड से याद रखेंगे, सोडियम थायोसल्फेट इसका सही आंसर है, ठीक है। सिल्वर आयोडाइड तो कृत्रिम वर्षा के लिए यूज किया जाएगा, अभी हो सकता है क्वेश्चन में दिख भी जाए कहीं पे ऑप्शन, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है, sodium thiosulphate. Come to the next question, question number seven, Chile saltpetre किसका नाम है।
बहुत इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है। चिली साल्ट पीटर किसका नाम है? देखो चिली यहाँ पे सीधा सीधा मिर्च वाला चिली नहीं, ये कंट्री वाला चिली है, है ना। लाइक एक ऐसा जो होता है क्रिस्टल नुमा संरचना पाया जाता है, क्रिस्टल टाइप के आ, जो है भुरभुरे इस प्रकार पदार्थ व्हाइट कलर का मिलता है, तो चिली साल्ट पीटर कहते हैं। और ये चिली साल्ट पीटर जो होता है एक्चुअल में सोडियम का एक कंटेंट होता है, सोडियम का कंपाउंड होता है। और चिली वर्ड इसलिए जुड़ा है क्योंकि चिली में इसके बहुत बड़े भंडार हैं, विशाल भंडार के कारण चिली साल्ट पीटर इसे कह दिया गया। तो सोडियम का है क्या क्या ऑप्शन, सोडियम नाइट्रेट और सोडियम नाइट्राइट, है ना। मतलब ए और डी तो ऐसे ही गलत हो गया, ए और डी ऐसे ही गलत हो गया, तो बचा नाइट्रेट और नाइट्रेट नाइट्राइट में। तो N A N O three, N A N O three sodium nitrate इसका सही उत्तर है, बी इसका सही उत्तर है, ठीक है, याद रखेंगे। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के रूप में बाजार में लाए जाने वाली एंटा एसिड प्रति अम्ल का मुख्य तत्व है। एंटा एसिड जब आपको एसिडिटी होती है तो आप डाइजीन जो है वगैरह खाते हैं, जेलुसिल डाइजीन वगैरह, तो वही चीजें हैं। तो यहाँ मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो है M G O H two magnesium hydroxide को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे ये एंटा एसिड का काम करेगा, ठीक है, क्योंकि सल्फेट, कार्बोनेट और क्लोराइड वगैरह यहाँ पे काम का नहीं है, हाइड्रोक्साइड काम आएगा तभी वो आपकी एसिडिटी दूर करेगा, ठीक है। और यहाँ पे एंटा एसिड के रूप में मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड यानी मिल्क ऑफ मैग्नीशिया प्रयुक्त किया जाता है। तो ये क्वेश्चंस आई थिंक आप सभी को समझ आ रहे होंगे, थोड़ा फास्ट चलते हैं। तो यहाँ पे देखते क्या है, यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन जो है एप्सम लवण किसका यौगिक है? एप्सम लवण किसका यौगिक है यहाँ पे पूछा जाए तो याद रखना कैल्शियम है क्या, मैग्नीशियम है क्या, बेरियम है क्या, लेड है क्या। तो यहाँ पे याद रखेंगे हम कैल्शियम का जो होता है, कैल्शियम का आपने नाम सुना होगा जिप्सम। जिप्सम पूछा जाए तो कैप्स जो है कैल्शियम का है, लेकिन मैग्नीशियम का पूछा जाए तो एप्सम है, याद रखेंगे, ठीक है। तो एप्सम सॉल्ट अगर आप पढ़ते होंगे ना, एप्सम सॉल्ट या एप्सम लवण जो है वो मैग्नीशियम का है, ठीक है। दोनों ही में क्या है आपका एच टू ओ जुड़ा होता है, इस बात को ध्यान देंगे। इसका और फॉर्मूला भी जाया जा सकता है, बट हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए कि अगला पृथ्वी की पपड़ी में या भूपर्पटी में सबसे ज्यादा पाए जाने वाला धातु कौन सा है? बहुत इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, बहुत आसान भी है। देखो क्या है, जिंक, तांबा, एल्यूमिनियम और लोहा। तो यहाँ पे क्या पाया जा रहा है, देखो सबसे ज्यादा पाया जाता है एल्यूमिनियम, ठीक है, एल्यूमिनियम पाया जाता है, उसके बाद पाया जाता है आयरन और उसके बाद पाया जाता है कैल्शियम। तो यहाँ पे इसे याद रखेंगे, ये सात परसेंट पाया जाता है, ये चार परसेंट पाया जाता है, यहाँ पे तीन परसेंट पाया जाता है। तो यहाँ पे इस तीन, चार और फिर सात, इस प्रकार उल्टा भी याद रख सकते हैं। और सबसे ज़्यादा पाया जाता है सात, फिर उसके बाद फोर, उसके बाद थ्री परसेंट जो है कैल्शियम पाया जाता है। तो याद रखेंगे। तो इसका ऑप्शन क्या है, क्या क्या दिया हुआ है, तो सी इसका राइट आंसर है, एल्यूमिनियम, ठीक है। आगे बढ़े तो आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, जल शोधन के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है। तो जल शोधन के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, देखिए तो यहाँ पे दिया हुआ है सिरका, बेकिंग सोडा एलम और टार्टरिक एसिड। तो यहाँ पे विनेगर जो होता है वो तो एसिटिक एसिड का पार्ट होता है, तो एसिड वगैरह तो मिलाएंगे नहीं सीधा। टार्टरिक एसिड ये भी है। तो अब बचा क्या है, या तो बेकिंग सोडा या तो एलम होना चाहिए। आपने नाम सुना है फिटकरी का नाम, पोटास एलम भी हम किसे कहते हैं, ठीक है। इसका फॉर्मूला होता है के टू एस ओ फोर, ठीक है, A L two, A L two S O four है ना, हॉल थ्राइस, ठीक है, और into twenty four S two O. ये जो होता है पोटास एलम का फॉर्मूला होता है फिटकरी का। तो ये इसे ही मिलाया जाता है पानी में ताकि शुद्धिकरण हो सकते हैं। बेकिंग सोडा तो अभी हमने पढ़ा, ठीक है, क्या है सोडियम, क्या है बाई कार्बोनेट, जिसे हम खाने का सोडा हम कह रहे थे। तो यहाँ पे ये ऑप्शन तो नहीं होगा, तो option C is the right answer. उसके बाद देखिए ट्वेल्व नंबर का, टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए निम्नलिखित किसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है, सफेद सीमेंट, सफेद लेड, जिंक ऑक्साइड, और उसके बाद देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी कहते हैं। घरों की सीलिंग बनाने के लिए भी इसे यूज किया जाता है, तो घरों की सीलिंग बनाने में भी इसे यूज किया जाता है। तो याद रखेंगे इसका उत्तर क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस है, है ना, प्लास्टर ऑफ पेरिस है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सीधा चलते हैं। स्टेनलेस स्टील को बनाने में लोहे के साथ कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है? तो लोहे के साथ देखो, पहले तो स्टील समझिए, आयरन में थोड़ा सा हम कार्बन मिला देते हैं तो बन जाता है स्टील या इस्पात बन जाता है, ठीक है। अब स्टील में हम यहाँ पे कौन सा पूछा जाए, स्टेनलेस स्टील। तो स्टेनलेस स्टील की जब बात करेंगे तो यहाँ पे दो चीजें और मिलाएंगे, निकल और प्लस क्रोमियम। तो यहाँ पे steel plus nickel plus chromium, ये तीनों चीजें मिलके क्या होगी, आपकी बनेगी स्टेनलेस स्टील, ठीक है, याद रखेंगे। तो यहाँ पे कौन सी धातु का प्रयोग किया जाता है, देखिए एल्यूमिनियम, क्रोमियम, टीन और कार्बन। तो स्टेनलेस स्टील तो कार्बन तो ऑलरेडी मिला हुआ है स्टील में, तो अब बचा क्या है आपका, एल्यूमिनियम नहीं हो सकता, टिन नहीं हो सकता, बचा क्या है क्रोमियम। तो बी इसका राइट आंसर होगा। समझ में आ गया। लोहे में जंग लगने में से क्या होता है, लोहे में जंग लगना कोरोजन ऑफ आयरन कहते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। इसमें पहले कौन सी रिएक्शन होता है पूछा है यहाँ पे, विघटन होता है, विस्थापन होता है, ऑक्सीकरण होता है, अपचयन होता है, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों में से एक ही होना चाहिए। क्योंकि हमको लोहे में जो जंग लगता है, लोहा है, इसमें जो है क्या होता है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में प्लस क्या होगा, ह्यूमिडिटी यानी नमी होनी चाहिए। तो ऑक्सीजन जुड़ रहा है, that means क्या हो जाएगा, ऑक्सीकरण हो जाएगा, सीधा सीधा ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया हो जाएगी। अब जब ऑक्सीकरण हो जाता है तो ये लोहे का वजन जो होता है अब ये बढ़ जाता है, इसका वजन बढ़ जाता है, याद रखेंगे। तो ये क्या है, एक रेडॉक्स रिएक्शन का एग्जाम्पल है, रेडॉक्स रिएक्शन, ठीक है, यहाँ पे याद रखेंगे। देन आफ्टर नेक्स्ट चलते हैं।
इससे संबंधित एक दो फैक्ट और, जैसे आपने लोहे का जंग लगना तो कई बार पढ़ा है, लेकिन आप कभी इस चीज को सोचें कि तांबे में ग्रीन कलर का भी लाइक ग्रीन थोड़ा कलर हो जाता है, या फिर चांदी कभी कभी काली पड़ जाती है, तो उसमें भी क्या हो जाता है, यही ऑक्सीकरण की क्रिया होती है, तो उसे भी आप यहाँ पर रिलेट कर लीजिएगा। ये बात सभी क्लियर हो गई। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 15 को। क्वेश्चन नंबर 15 में देखिए क्या है, गैल्वेनाइजेशन, जंग से बचाने की एक प्रक्रिया जिसमें कि स्टील या लोहे के ऊपर है ना ब्लैंक की कोटिंग कर दी जाती है। क्या कर दी जाती है? तो आपने एक्टिवेशन सीरीज का नाम सुना है, सक्रियता श्रेणी से हम कहते हैं, जिसमें आपको पता है कि इस श्रेणी में सबसे पहले क्या पोटेशियम है, फिर सोडियम है, है ना, आ, उसके बाद कैल्शियम है, आदि आदि है ना। इस प्रकार यहाँ पे एक जगह आएगा आयरन आ जाएगा और आयरन के ऊपर आ जाएगा जिंक आ जाएगा, ठीक है। इसके नीचे और भी आ जाएंगे और सबसे नीचे वगैरह में जो पाए जाएंगे यहाँ सोना चांदी वगैरह सिल्वर गोल्ड वगैरह चीजें आ जाएंगी, जो प्रकृति में सबसे शुद्ध अवस्था में मिलते हैं। तो आप सोचिए जो सबसे ऊपर में पाया जा रहा है वो बहुत ज्यादा क्या है, सक्रिय है, हाईली एक्टिव है। तो सक्रियता श्रेणी में सबसे टॉप पे क्या पोटेशियम कैल सोडियम वगैरह होते हैं, इसलिए सोडियम को हम मिट्टी के तेल में डुबो के रखना पड़ता है क्योंकि वो तुरंत रिएक्शन कर लेता है। तो यहाँ पे क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि सक्रियता श्रेणी में एक्टिवेशन सीरीज में ऊपर में है। तो ये गैल्वेनाइजेशन, यशद लेपन भी इसे कहते हैं। आपके पीएससी में एग्जैक्ट यही वर्ड से पूछा है क्वेश्चन, यशद लेपन क्या है? कुछ नहीं, उसका इंग्लिश नाम है, ठीक है, गैल्वेनीकरण या गैल्वेनाइजेशन, और ये हिंदी नाम है। यहां से प्रश्न देखिए कैसे सॉल्व किए जाते हैं कि हमको एक बात तो समझना होगा, अगर आप इन जनरली कभी आप जनरल साइंस पढ़ेंगे भी तो इस सीरीज को याद रख लीजिएगा, ठीक है, जिसमें कि कुछ कुछ और एलिमेंट भी आएंगे, लेकिन हम प्रश्न के हिसाब से आयरन और जिंक दो चीजें हम ले रहे हैं। तो आयरन या स्टील के ऊपर क्या है, कौन सी कोटिंग करेंगे, तो अगर इसके नीचे की कोटिंग करेंगे, है ना, इसके नीचे की कोटिंग करेंगे तो ये तो कम रिएक्टिव है, इसके ऊपर की चीजें करेंगे तो हाईली रिएक्टिव है। तो अब क्या होता है, हमको इसमें जिंक ऊपर, जिंक जो होता है क्या करता है, आयरन के ऊपर जब हम क्या करते हैं इसकी कोटिंग कर देते हैं तो आयरन जो है रिएक्शन नहीं कर पाता, क्योंकि उससे ज्यादा हाईली एक्टिव क्या है, जिंक है, उससे ज्यादा सक्रिय क्या है, जिंक है। तो ये जिंक ही रिएक्शन कर लेगा और ये बेचारा जो चुपचाप है तो इसको सुरक्षा मिल गई। तो इस प्रकार याद रखेंगे। तो यहाँ भी किसका होगा, क्या निकल का होगा, मैग्नीशियम का होगा, कॉपर का होगा, जिंक का होगा। तो याद रखेंगे, है ना, इसके ऊपर जो यशद लेपन किया जाता है वो जिंक का किया जाता है, ठीक है, क्योंकि ये सक्रियता श्रेणी में ऊपर का है और ये इसको सुरक्षा देता है क्योंकि वो खुद ही रिएक्शन कर लेता है। ये बातें समझ में आ गई। फिर क्वेश्चन नंबर 16, पीतल एक मिश्र धातु है जिसके अवयव हैं। ये तो मैंने अलग से जो है वहां वाले टॉपिक में भी बताया था, कहाँ, that is the alloys topic. ऐसे सभी स्टूडेंट जिन्होंने ये मिश्र धातु या एलॉयज को नहीं देखा है उसे जरूर देख लेंगे। बहुत सारे मैंने वहां फनी मेथड से, ट्रिकी मेथड से बताया था कि यहाँ पे पूछा है क्या पीतल, पीतल को कहते हैं ब्रास। तो ब्रास आप लिख लीजिए यहाँ पे, ब्रास लिख लीजिए, यानी कि पीतल इसे हम कहते हैं, ठीक है। और उसके बाद सिमिलर टाइप का एक और जो होता है अयस्क है, इसे हम कहते हैं, एक जो है मिश्र धातु है, इसे कांसा कहते हैं, तो कांसा को हम ब्रॉन्ज कह देते हैं, ठीक है। तो मैंने कहा था इसका जो कीवर्ड है, लास्ट के कीवर्ड को पकड़िएगा और दोनों में ध्यान देना है क्या है, दोनों में क्या होता है, कॉपर कॉमन होता है, तो कॉपर कॉपर कॉमन लिख दिए। अब क्या करेंगे, आपको क्रॉस कराना है, तो यहाँ का Z को इधर ले जाना है और इधर का S को इधर ले जाना है, ठीक है। तो यहाँ पे जोड़ दीजिए, S को जो है, है ना, से निकलने वाला एक जो बनने वाला एक एलिमेंट है टिन, SN कहते हैं, और जेड से निकलने के लिए जेड से बना वाला एक एलिमेंट होता है जिंक। तो अब क्या बन गया, पीतल किससे मिलके बना होता है, कॉपर प्लस जिंक, और जो है कांसा किससे मिलके बना होता है, कॉपर प्लस टिन, ठीक है। अब दोनों को जोड़ देते हो तो क्या बन जाता है, कॉपर का कॉपर एक बार लिखिए, उसके बाद क्या लिखेंगे, जिंक लिख लीजिए, उसके बाद क्या लिखेंगे, टिन लिख दीजिए। अब ये जो बन जाता है इसे क्या कहते हैं, गन मेटल कह देते हैं, इसे हम क्या देते हैं, गन मेटल कह देते हैं। तो यहाँ पे आपको पूछा है पीतल, तो देखिए आपको पीतल ने ब्रास है तो सीधा कॉपर प्लस क्या है, कॉपर प्लस जिंक आपको ढूंढना है। तो copper plus zinc, yes first option ही सही है, कॉपर प्लस टिन तो नहीं है, ठीक है, तांबा और जो है टिन भी नहीं है, और यहाँ पे देखिए तीनों नीचे दिया हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा आपका गन मेटल हो जाएगा। और यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि आपका देखो कॉपर प्लस टिन दिया हुआ है, तो कॉपर प्लस टिन तो यहाँ पे ये क्या होता है, ये कांसा हो जाता आपका, ये क्या हो जाता है, ब्रॉन्ज हो जाता, और ये ऊपर जो है आपका ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर है, जो किसका है, पीतल या ब्रास का है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप देखेंगे यहाँ पे, तो क्वेश्चन नंबर 17 में देखिए कौन सी उत्कृष्ट धातु है, है ना, उत्कृष्ट धातु कौन सी है दिया हुआ है। तो जैसे सक्रियता श्रेणी में जो नीचे पाए जाते हैं जो एलिमेंट है ना, तत्व वगैरह है, ये क्या शुद्ध अवस्था में पाए जाते हैं, इसलिए नोबेल धातु वगैरह कह दिया जाता है, जैसे सिल्वर, गोल्ड है ना, प्लेटिनम आदि। तो यहाँ पे क्या क्या देखते हैं, आयरन तो बीच में पाया जाता तो ये नहीं है, एल्यूमिनियम भी वह बीच में पाया जाएगा नहीं है, कांसा तो एलॉयज है, बचा क्या है चांदी है, तो इसका आंसर क्या है बी। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 18, निम्नलिखित सिल्वर लवण में किसे कृत्रिम वर्षा उत्पन्न करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो याद रखेंगे सिल्वर आयोडाइड AgI का प्रयोग किया जाता है। तो ढूंढिए option silver chloride, silver bromide, silver nitrate, silver iodide. Yes, D is the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्विक सिल्वर। तो सिल्वर वर्ड आता ही अक्सर हम यहाँ पे मिस्टेक कर लेते हैं, तो ये क्वेश्चन भी आपका एग्जाम में पूछा हुआ है। सिल्वर वर्ड यहाँ पे पूछा है, लेकिन याद रखना यहाँ सिल्वर का इससे कोई संबंध नहीं है। ठीक है, आपको यहाँ पे ऑप्शन फट से सिल्वर आप टिक करके आएंगे और वो गलत हो जाएगा। एल्यूमिनियम भी नहीं है, है ना, लेड भी नहीं है। लेड के सभी कंपाउंड याद रखिएगा वो टॉक्सिक भी होते हैं। तो मरकरी एच जी है ना, एच जी जो होता है, एस जो होता है, यहाँ पे ये क्या होता है, इसे सीने बार कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, सीने बार कहते हैं, जो क्या है, अयस्क है, और है किसका, मरकरी का। तो यहाँ पे सिल्वर आयोडाइड क्या जो होता है, कहा जाने वाला धातु है, वो क्या मरकरी है, जिसे हम क्या है, सीने बार से प्राप्त करते हैं। ये बातें समझ में आ गई। आगे देखते हैं, मोनाजाइट बालू में निम्नलिखित में से क्या पाया जाता है। ऑप्शन है पोटेशियम, यूरेनियम, थोरियम और सोडियम। क्या क्या पाया जाएगा देखो, है ना, मोनाजाइट जो है थोरियम के लिए जो है फेमस है। आपको पता होगा कि भारत में नाभिकीय ऊर्जा, नाभिकीय जो टेक्नोलॉजी, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का जब नींव रखा गया था तो फादर ऑफ जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है डॉक्टर या सर होमी जहांगीर भाभा, इन्होंने सबसे पहले साउथ में केरल वाले क्षेत्र में सबसे पहले देखा था कि वहाँ मोनाजाइट के बालू बहुत पाए जा रहे हैं, मतलब वहाँ पे थोरियम है, और थोरियम क्या है, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। तो वहाँ पे उसी से उन्होंने पता लगा लिया था कि अब भारत जो है न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बन सकता है, प्रोवाइडेड कि हम न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी थोरियम बेस पर बना लें। तो अब जो है हमारा जो थर्ड स्टेज जो बन रहा है वो थोरियम बेस पर ही है। तो यहाँ पे याद रखेंगे थोरियम इसका सही आंसर है। मोनाजाइट बालू में कौन सा खनिज पाया जाता है, थोरियम पाया जाता है। अगर यहाँ पे यहाँ पे यूरेनियम दिया है तो यूरेनियम क्या है, किससे प्राप्त होता है, पिच ब्लेंड से प्राप्त होता है। ठीक है, पिच ब्लेंड से प्राप्त होता है। ठीक है, यू थ्री ओ थ्री या कई बार जो है उसके बाद दूसरी कंपाउंड यू थ्री ओ एट भी मिल जाता है। तो यहाँ पे है ना कार्नेलाइट और पिच ब्लेंड दो प्रकार की यहाँ पे चीज़ें मिलती हैं। खैर आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन वही है, पिच ब्लेंड से संबंधित क्या चीज़ें हैं। तो पिच ब्लेंड अभी मैंने बताया क्योंकि यूरेनियम था वहाँ पे ऑप्शन में, इसलिए मुझे बताना था। तो यहाँ पे कैल्शियम है, यूरेनियम है, थोरियम है, प्लूटोनियम है। तो देखिए आप देखते हैं ऊपर की तीनों को फर्स्ट को छोड़ के बाकी तीनों क्या रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। तो यहाँ पे यूरेनियम तो पिच ब्लेंड से प्राप्त होता है, थोरियम मोनाजाइट वाले बालू के में पाया जाता है। ठीक है, और जो है प्लूटोनियम जो है बहुत ही ये कम पाया जाता है, हम कह सकते हैं वो ऑब्वियसली यूरेनियम भी कम पाया जाता है, जो काम की चीज़ें होती है यूरेनियम 235 ये बहुत कम पाया जाता है, मैक्सिमम जो पाया जाता है यूरेनियम 238 पाया जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन के हिसाब से पिच ब्लेंड संबंधित है, किससे संबंधित होगा बताइए, अभी बताया था यू थ्री ओ थ्री। ठीक है, याद रखेंगे ये पिच ब्लेंड यूरेनियम, इसका सही आंसर है बी। आतिशबाजी में हरा रंग किसके क्लोराइड लवण के कारण दिखाई देता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे, है ना। जब फटाके फोड़ते हैं तो अलग अलग कलर के रंग निकलते हैं ना, अलग अलग डिफरेंट टाइप की बहुत ही मल्टी कलर वाली चीज़ें निकलती हैं, स्पार्कलिंग होता है, रोशनी दिखती है। तो यहाँ पे क्या होता है, क्या चीज़ पाया जाता है हरा रंग के लिए? तो हरा रंग के लिए याद रखना है ना, याद रखना जी बी ग्रीन के लिए क्या हो जाता है, बेरियम। तो बेरियम इसमें यूज देखते हैं ऑप्शन हमें है क्या, सोडियम, बेरियम, कैल्शियम, स्ट्रांसियम। ठीक है, स्ट्रांसियम भी है। तो स्ट्रांसियम अगर पूछा जाए, स्ट्रांसियम जो है अगर आपको पूछा जाए तो इस केस में क्या है, रेड कलर दिखता है। ठीक है, लाल कलर के लिए स्ट्रांसियम और यहाँ पे क्या है आपके बेरियम जो होता है हरा कलर के लिए होता है। ठीक है, याद रखेंगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, यहाँ पे रासायनिक दृष्टिकोण से सिंदूर है, है ना, जो उसे वर्मिलियन भी कहते हैं, तो क्या है? तो यहाँ पे देखिए आपको याद रखना चाहिए, जो है आपको मैंने बताया था, क्लू बताया था कि मरकरी के जितने भी एलिमेंट होते हैं क्या होते हैं, टॉक्सिक होते हैं। और सिंदूर भी क्या होता है, बहुत ही विषैला है, भले हम लगा दे, मतलब लाइक महिलाएं लगाती हैं भारत में, आ, कल्चर का पार्ट है, लेकिन वो जो होता है बहुत टॉक्सिक चीज़ है, याद रखेंगे, है ना। तो यहाँ पे आजकल जो है आर्टिफिशियल जो है सिंदूर बनाया जाता है, वो अलग बात है, इसे यूज़ करते हैं, लेकिन आ, सबसे पहले याद रखेंगे ये टॉक्सिक चीज़ है। तो रासायनिक दृष्टि सिंदूर क्या है, ये मरकरी सल्फाइड है, है ना, मरकरी का सल्फाइड है, पारा के सल्फाइड है, याद रखेंगे। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ठीक, थोड़ा इस टाइप डिफिकल्ट टाइप के नाम दिख रहे होंगे, हो सकता है आप साइंस बैकग्राउंड से बिलोंग ना करते होंगे, तो आप बिल्कुल घबराइए मत। अल्टीमेटली अगर नहीं भी पता है तो इन सभी फैक्ट को आप नोट करते चलेंगे, बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की कलेक्शन है। उसके बाद देखिए, कोयले में अधिकतम कार्बन प्रतिशत पाया जाता है। बहुत इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, तो पीएससी प्रीलिम्स में पूछा जा चुका है एग्जैक्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पे देखिए क्या है कि पहला एंथ्रासाइट है, बिटुमिनस है, फिर पीट है और चौथा क्या है, लिग्नाइट है। तो चौथा क्या है यहाँ पे नहीं दिख रहा होगा, मैं ऊपर कर देता हूँ, लिग्नाइट। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए कार्बन प्रतिशत को याद करने का कि मैं तरीका बता रहा हूँ। आप अल्फाबेटिकली चलो भाई, ए से लेके जेड तक। <laughs> तो कौन सा आ जाता है, पहला ए, फिर क्या आ जाता है, बी आ जाता है, फिर क्या आ जाता है यहाँ पे देखो पी और एल में कौन सा आ जाता है, P Q R S T है ना, एल पहले आ जाएगा, माय मिस्टेक, एल पहले आ जाएगा, उसके बाद क्या आ जाएगा, पी आ जाएगा। ठीक है, तो अल्फाबेटिकली चलते हैं ए बी सी डी से लेके, तो L M N O P आ रहा है, तो आप बस यही चीज याद रखेंगे, इससे एंथ्रासाइट, इससे बिटुमिनस, इससे क्या है लिग्नाइट, इससे क्या है पीट। तो सबसे उत्कृष्ट प्रकार का कोयला क्या है, एंथ्रासाइट है। सबसे वर्स्ट टाइप का कोयला क्या है, पीट है। तो इस प्रकार याद रखेंगे। इसमें जो है कार्बन प्रतिशत क्या है, 85% से भी ऊपर पाया जाता है। इसमें क्या है, 70 से क्या है, 85% आसपास होता है। इसमें क्या होता है, लाइक 50 से लेके 60% तक पाया जाता है, ठीक है, या 50 टू 70% पाया जाता है। और इसमें क्या होता है, बिलो 50% तक होता है, बिलो 50% होता है, इसलिए क्या है, इसमें बहुत सारा वेस्ट पार्ट निकलता है, अवशेष निकलता है, इसलिए हम उसे जो होता है घटिया टाइप का कोयला कहते हैं। ये बातें याद रखेंगे, तो ये अल्फाबेटिकली याद रखेंगे।
और अलग अलग बुक में ये परसेंटेज अलग अलग दिया हुआ है, ये बात भी याद रखेंगे आप। एनसीईआरटी एनसीईआरटी दोनों को देखेंगे तो अलग अलग परसेंटेज दिया है, लेकिन अल्टीमेटली याद रखेंगे anthracite is the best quality of coal and the peat the coal is the worst quality of coal. तो इस बात को याद रखेंगे और परसेंटेज जो है डिक्रीजिंग ऑर्डर में याद रखेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चंस को। तो यहाँ पे क्या देखेंगे, यहाँ पे देखते क्या है, अम्लीय वर्षा में निम्नलिखित में क्या अधिक मात्रा में पाया जाता है। बड़ा इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, ये फिर से आ गया। देखो आपको पता होगा एटमॉस्फेयर में क्या है, सल्फर डाइऑक्साइड है। एटमॉस्फेयर में क्या है, नाइट्रोजन की ऑक्साइड है। ठीक है, तो जब क्या है वायुमंडलीय पानी के साथ जल वाष्प के साथ ये रिएक्शन करेगा तो ये क्या बनाएगा, H2SO4 बना देता है सल्फ्यूरिक एसिड, और ये बना देता है HNO3 nitric acid. ठीक है, अगर आपको पूछा जाए सबसे ज्यादा है ना, देखो आप किंग ऑफ केमिकल किसे कहा जाता है, इसे H2SO4 को कहा जाता है। और एक सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड या कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड जो होता है करीब करीब 98% प्योर होता है, याद रखेंगे। तो सबसे किंग ऑफ केमिकल्स किसे कहते हैं, H2SO4 को कहते हैं। और उसमें 70% आपके एसिड रेन में क्या होता है, ये H2SO4 होता है। बचा हुआ 30% क्या हो जाएगा आपका, नाइट्रिक एसिड हो जाता है। आप लोगों को एक बात याद रखें ना, एक चीज और है, कार्बन डाइऑक्साइड भी तो एटमॉस्फेयर में अवेलेबल है, ये पानी के साथ रिएक्शन करके H2CO3 बनाता है, कार्बोनिक अम्ल, जो क्या है मतलब जीरो पॉइंट समथिंग परसेंट क्या है इसका भी योगदान होता है। तो यहाँ पे याद रखेंगे कार्बोनिक अम्ल भी अगर है तो आपको ए बी सी तीनों को आपको टिक करना है, क्योंकि तीनों ही चीजें बनती हैं। लेकिन इस प्रश्न के हिसाब से अधिकतम मात्रा पूछा है मैक्सिमम, तो वो क्या है H2SO4 इसका आंसर है। देखते हैं यहाँ पे H2SO4 सी इसका राइट आंसर है। तो देखिए यहाँ पे क्या HNO3 भी है, HCl भी है, H2CO3 भी है। तो अगर यहाँ पे घुमा के पूछता कि अम्ल वर्षा में कौन कौन सा कंपाउंड बनता है, तो कौन सा नहीं बनता पूछा जाता, तो HCl को हटा देते, बाकी सब बनता है यहाँ पे। ये बात सभी क्लियर हुआ। अब अम्ल वर्षा का पीएच कितना होता है, 5.6 जो है से कम होना चाहिए, तो ये क्या हो जाएगा आपका एसिड रेन होता है। ठीक है, याद रखना इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे मार्स गैस कहा जाता है? मार्स गैस किसे कहा जाता है, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है। तो मार्स जो है, मार्सी लैंड आप पढ़े होंगे, मार्सी लैंड जो है दलदली भूमि में बदबू आती है, तो बदबू किसके कारण आती है, मीथेन के कारण आती है। तो यहाँ पे देखिए प्रोपेन, इथेन, मीथेन और ब्यूटेन, तो मीथेन आपको मिल गया। मार्सी लैंड दलदली भूमि में जो बदबू का कारण क्या होता है, मीथेन ही होता है। तो ये मीथेन ऑलरेडी ऑलरेडी ऑप्शन में दिख गया, तो इस प्रकार यहाँ पे इसका उत्तर क्या है, सी इसका उत्तर है। ये बात सभी को क्लियर हो गई। अब देखते हैं कुछ क्वेश्चंस और हैं। ठीक है, आप देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 27, तो क्वेश्चन नंबर 27 में क्या है, टेफ्लॉन का सामान्य नाम है। ठीक है, <coughs> ये टेफ्लॉन का सामान्य नाम है, एक और नाम से याद रखते हैं इसे, जैसे याद आता है मुझे पी टी एफ ई, इसे इस नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए ढूंढिए इसका फुल फॉर्म। ये तो क्या है, पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी हो गया, पॉलीविनाइल फ्लोराइड है ना, तो पॉलीविनाइल एफ पीवी एफ आ गया, डाई क्लोरो डाईफ्लोरोमीथेन तो ये भी नहीं है, पॉली पी टेट्रा, हाँ पॉली फिर टेट्रा फिर फ्लोरो फिर एथिलीन, ठीक है, तो ये आपका ऑप्शन नंबर वन आ गया, ठीक है। तो ये बहुत हार्ड मटेरियल है, इसने जो कुकिंग वाले जो बर्तन बनाए जाते हैं आजकल, है ना, नॉन स्टिक वाले, ये टेफ्लॉन कोटिंग कर देते हैं। आप जो कार वगैरह या बाइक वगैरह में देखना, ऊपर में टेफ्लॉन की कोटिंग कर देते हैं ताकि ये क्या इसमें स्क्रैचेस वगैरह जो होता है नहीं आ पाए, या आता भी है तो उसे ढक जाता है। तो यहाँ पे क्या है, ये पी टी एफ ई याद रखेंगे, ये पूछा जा सकता है, टेफ्लॉन का सामान्य नाम है। संशोधित स्प्रिट किसे कहते हैं, रेक्टिफाइड जो है स्प्रिट किसे कहते हैं, हंड्रेड परसेंट एथिल अल्कोहल को तो एब्सोल्यूट अल्कोहल कहते हैं, आपको पता होगा, ठीक है, एब्सोल्यूट अल्कोहल कहते हैं। उसके बाद क्या देखिए, टिंचर आयोडीन। टिंचर आयोडीन के बारे में आप जानते हैं, जब चोट लग जाती है तो डेटॉल लगाया जाता है, टिंचर लगाया जाता है। ये मतलब क्या है, एंटीसेप्टिक का काम करता है। तो ये क्या होता है, जो है आ, कह सकते हैं अल्कोहल में क्या होता है, बहुत ही आ, कुछ मात्रा में क्या आयोडीन पाया जाता है, आयोडीन मिलता है, मतलब आयोडीन मिलाया जाता है। तो ये कौन सा आयोडीन मिलाया जाता है, फंड मतलब जो मौलिक जो नेचुरल आयोडीन मिलाया जाता है। और ये क्या होता है, एंटीसेप्टिक का काम करता है, बहुत अच्छा है, मतलब डेटॉल से ज़्यादा पावरफुल होता है ये टिंचर आयोडीन, क्योंकि बहुत पावरफुल एंटीसेप्टिक है। तो यहाँ पे इसे देखते हैं, तो संशोधित स्प्रिट क्या है, रेक्टिफाइड स्प्रिट, मेथिलेटेड स्प्रिट एक ऑप्शन दिया हुआ है। मेथिलेटेड स्प्रिट क्या है, आपको याद होगा, मैथिल अल्कोहल, मैथिल अल्कोहल और एथिल अल्कोहल में पिया किसे जाता है, ड्रिंक किसे किया जाता है, एथिल को किया जाता है। एथिल अल्कोहल को जो है एक और जगह यूज किया जाता है इंडस्ट्री में। इंडस्ट्री में भारी मात्रा में हम क्या करते हैं, एथिल अल्कोहल को यूज करते हैं। तो वहाँ मिस यूज को रोकने के लिए उसमें क्या है, मिथाइल अल्कोहल को मिला दिया जाता है। और ये क्या होता है, टॉक्सिक होता है, विषैला होता है। आपको बता दूं, कोई ऐसा व्यक्ति जो गलती से भी मिथाइल मेथिल अल्कोहल को पी लेता है तो उसकी डेथ हो सकती है, उसकी आंखों की रोशनी जा सकती है। तो अक्सर जो आप घटनाएं सुनते हैं ना, वो इसी मेथिल अल्कोहल के बनने के कारण, पीने के कारण होता है। तो ये याद रखेंगे। तो मैथिलेटेड स्पिरिट जो होता है, अगर हम मैथिल अल्कोहल को मिलाते हैं, यहाँ पे संशोधित स्पिरिट पूछा है तो यहाँ पे इसका आंसर है सी, 95% एथिल अल्कोहल को हम 5% कुछ और प्रकार की चीज़ें मिला देते हैं, ठीक है, तो उसे हम कह देते हैं क्या है, संशोधित स्पिरिट कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे याद रखेंगे। आपको एक अच्छा, यहाँ से एक फैक्ट आपको मुझे समझ में आ रहा है, आ, आपको मान लो अपने अपने लाइफ में कभी भी इंजेक्शन लगा होगा तो डॉक्टर इंजेक्शन लगाने से पहले कुछ पत, जो है लाइक रुई में कुछ चीज़ें लिक्विड टाइप के वहाँ पे जहाँ पे इंजेक्शन लगाया जाना है वहाँ पे लाइक मलते हैं थोड़ा सा, तो आपको थोड़ा ठंडक महसूस होता है, वो यही चीज़ है, है ना। एथिल अल्कोहल संशोधित रेक्टिफाइड स्पिरिट कहते हैं इसे, ठीक है। फिर 95% एथिल अल्कोहल इसमें होता है, याद रखेंगे। ये बात है सभी को क्लियर हुआ। अब आगे बढ़ते हैं, ट्वेंटी एट है, लास्ट स्लाइड होना चाहिए, थर्टी क्वेश्चन है हमने लिया हुआ था। तो देखते हैं अगला जो है, अगला क्या है यहाँ पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन में, अरे बाप रे लंबा क्वेश्चन है, तो देखते क्या है ट्वेंटी नाइन में। देखिए यहाँ पे लैक्टिक अम्ल और इसका जो है अलग अलग प्रकार की चीज़ें जो है सूची वन से सूची टू को मिक्स करना है, मैच करना है। चलो कोशिश करते हैं शायद मैच हो जाए। Lactic acid, tartaric acid, oxalic acid, citric acid. तो सिट्रिक एसिड तो सबसे कॉमन है, नींबू संतरा कुल में आता है। तो देखिए डी सिट्रिक अम्ल में क्या है, इमली, संतरा, टमाटर और खट्टा दही। तो सिट्रिक अम्ल जो है आपको यहाँ पे दिख गया। तो डी का टू देखिए, डी का टू, डी का टू, हाँ तो ऑप्शन ए और डी बी तो गलत हो गया। अब बचा सी और डी, उसमें एक फाइंड आउट करना है। टार्टरिक अम्ल के बारे में एक ट्रिक बताया था मैं, जो छत्तीसगढ़ी में कहा था कि कोई भी चीज़ें जो होती हैं उसे हम कहते हैं टर लगना, है ना। तो अमली टर लागथे इस टाइप से बोलते हैं ना, आमा टर्री हावे या इमली टर लागत है, इस प्रकार बोलते हैं ना। तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे, टार्टरिक अम्ल। टार्टरिक अम्ल यहाँ पे सीधा इमली से आप रिलेट करिए। ऑक्जेलिक अम्ल के बारे में एक चीज़ याद रखना, टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल होता है, तो अब बचा हुआ आपको नहीं भी पता था कर्ड या दही के बारे में जो खट्टापन होता है वो लैक्टिक एसिड के कारण होता है। तो अब देखिए क्या है, ए का फोर है क्या, ए का फोर दोनों में है। उसके बाद क्या है, लैक्टिक अम्ल जो है बी का जो है, बी का वन है क्या, तो बी का वन है, तो डी इसका राइट आंसर है, डी इसका राइट आंसर है। इस प्रकार यहाँ पे इसे रिलेट कर सकते हैं। क्लियर हो गया। अब आज के स्लाइड का जो है आई थिंक क्वेश्चन देखते हैं, और बचा हुआ है क्या, तो यहाँ पे बचा हुआ है क्या, नहीं, द एंड हो गया है। तो आज हमने केमिस्ट्री के अलग-अलग क्षेत्र से कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पे कवर किया है। आने वाले सत्र में, आने वाले लाइक सेशन में हमने कुछ और प्रकार के क्वेश्चंस जरूर लेकर आएंगे। तो आप प्रैक्टिस खूब सारा करिए। कुछ भी डाउट आता है आप कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए, definitely I will answer you. और आप अपने आप लाइक ट्रेडिशनल सब्जेक्ट के साथ साथ जनरल साइंस में भी ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करें। इसी शुभकामना के साथ आज का सेशन हम यहीं समाप्त करते हैं। Thank you so much, have a nice day.